क्या करें यार, PAST याद आता है। PAST में यार बड़ी गलती कर, कर दी, छोड़ दी, बड़ी गलती का, बड़ी गलतियाँ कर दी, अब वो सारी की सारी उनका पछतावा होता है। बड़ा रिग्रेट घुसा हुआ है ज़िंदगी में। काश मैं उन सारी चीज़ों को फिर से बदल पाता या बदल पाती। ये थॉट्स आपके दिमाग में भी आ रहे हैं, आते हैं रोज़ रात को सोने से पहले ज़रूर आते होंगे कि वाह यार, PAST में ये चीज़ कितनी अच्छी थी, मैंने खो दी। PAST में ये मैंने कितनी बकवास चीज़ करी, नहीं करनी चाहिए थी। अगर ये चीज़ें सोचने से कुछ बदल सकता, मतलब कुछ बदल सकता हो, अगर ऐसा सब कुछ सोचने से ये चीज़ें फिर से सही हो सकती हो और आपका PAST आपके सामने आके खड़ा हो सकता हो ये कह के कि देखो मैं आ गया हूँ, अब आपको मुझमें जो भी एडिटिंग वगैरह करनी है कर लो, तो अगर ये हो सकता है तो मैं आपकी मदद कर देती हूँ। मिलके सोचते हैं अच्छे से, मिलके मैं आपकी मदद करूँगी, आपके PAST की वो वाली मेमोरीज भी याद कराऊँगी जो आप बिल्कुल भूल गए हो। हर एक चीज मिलके बैठ के याद करते हैं ना अपना PAST अच्छे से। लेकिन दुख की बात बताऊँ, PAST कभी नहीं आ सकता। मुझे PAST कहीं दिखाई नहीं दे रहा अभी, मेरे PAST कहाँ है मेरे को नहीं दिखाई दे रहा। नो मैटर मैं कितनी भी दुखी हो जाऊँ, लेकिन मेरे PAST के बारे में मैं कुछ नहीं कर सकती। और सैड हो, हो जाते हैं फिर हम ये सोच के, शिट यार क्यों नहीं कर सकते हम अपने PAST के बारे में कुछ नहीं कर सकते, because that's not reality, वो सच ही नहीं है। PAST सच है ही नहीं। कहाँ है, कहाँ है, दिखाओ दिखाओ मेरे को कहाँ है PAST। अगर PAST दिखता तो सच होता ना। तो ऐसे में क्या करें? सबसे पहले let me give you my introduction. I am Arzoo and मैं आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ अपनी इस वीडियो में, ताकि आप अपने ऊपर अच्छे से वर्क कर सके, पॉजिटिव रह सके और खुशी-खुशी अपनी जीवन की जो आपकी आयु बाकी है उनको व्यतीत कर सके। अ, मेरी हिंदी यार अच्छी है, बस थोड़ा सा ना टंग ट्विस्ट हो जाती है, इसलिए मैं लेकिन कोशिश कर रही हूँ। <laughs> ओके, हाँ, सो मैं कह रही थी कि अगर आपका PAST अगर अभी यहाँ आ सकता है और सब कुछ एडिटिंग हो सकती है उसमें, तो चलो मिलके उसमें हम लोग काम करते हैं। मैं आपकी हेल्प कर दूँगी आपका PAST रिमेम्बर कराने में। लेकिन दुख की बात यह है कि वो नहीं हो सकता यार, PAST चला गया। हो क्या सकता है फिर? प्रेजेंट पे वो एडिटिंग हो सकती है, फ्यूचर पे भी एडिटिंग हो सकती है। मतलब प्रेजेंट पे एडिटिंग, समझ रहे हो? प्रेजेंट में एडिटिंग होगी तो फ्यूचर की एडिटिंग एडवांस में हो जाएगी।
अब आप ना ये सोच रहे होगे, आप ये सोचते होगे मेरे ही साथ क्यों ये सब हो रहा है, मेरा ही PAST इतना बकवास क्यों है। फॉर एग्जाम्पल मैं, मैंने ऐसे बहुत से मतलब एग्जाम्पल्स देखे हैं, लोगों की ना लव लाइफ अच्छी नहीं चलती है, कभी भी, कभी भी नहीं चलती है। हमेशा उन्होंने अपनी लव लाइफ में ना सियापे क्रिएट किए होते हैं इन PAST, फिर वो बाद में रिग्रेट करते रहते हैं। तो एक चीज बताऊं मैं आपको, PAST में वो सब आपके साथ क्यों हुआ, अगर आपका रियली, अगर आपके ना साथ हमेशा उल्टी ही चीजें होती रही है, उल्टी ही चीजें होती है, जो आपने सोचा वो हुआ नहीं कभी भी, हमेशा उल्टा हुआ है, तो इसके लिए आपको खुश हो जाना चाहिए, खुश हो जाना चाहिए, खुश हो जाना चाहिए, क्योंकि मैं बताने वाली हूँ। कॉन्ग्रेचुलेशन फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आपकी लाइफ में सब कुछ उल्टा पुल्टा होता गया है, कभी भी ऑन ट्रैक लाइफ नहीं चली, वो इसलिए क्योंकि यूनिवर्स चाहते हैं, मतलब God wants from you is कि आप अपने ऊपर वर्क करो। वर्क क्यों करो? क्योंकि आपको इन फ्यूचर वो चीजें मिलने वाली हैं, वो चीजें आपको दी जाएंगी, वो जि-, अ, जिसके आप तभी लायक बनोगे जब आप अपने उन सारे PAST की मिस्टेक्स को समझ के अपने, अपने आप को पूरा का पूरा इम्प्रूव कर लोगे, तभी वो चीजें आपको मतलब उनके लायक आप बन पाओगे। तो अगर आपके साथ PAST में हमेशा बुरी चीजें क्रिएट हुई हैं तो उनके लिए ना ग्रेटफुल हो जाओ, बुरा मत फील करो, वो आपके साथ हुई है क्योंकि आपकी लाइफ अलग मिशन के लिए बनी है, अलग इन द सेंस कुछ डिफरेंट के लिए बनी है। जिनकी लाइफ स्मूथ होती है ना बिल्कुल, उनकी लाइफ स्टार्टिंग से स्मूथ होती ही है। क्यों? क्योंकि उनकी लाइफ में वो सिर्फ ऐसी ही मतलब एक नॉर्मल लाइफ जीने आते हैं। लेकिन आपके साथ कभी भी कुछ स्मूथ नहीं रहा है क्योंकि आपको काफी कुछ करना है इन फ्यूचर। आपके लिए भगवान ने चीजें सोची हुई हैं जो कि बहुत हाई लेवल की चीजें हैं। और कभी हमेशा सुना होगा कि जिनकी लाइफ में हमेशा स्ट्रगल्स रहे हैं, प्रॉब्लम्स रही हैं, वो ही कुछ बड़ा अचीव करते हैं, उन्हीं को कुछ बड़ा मिलता है। तो अगर आपके साथ भी हमेशा PAST में उल्टा पुल्टा हुआ है तो खुश हो जाओ, ग्रेटफुल हो उस चीज के लिए, और अपने दिमाग में ये थॉट क्रिएट करो कि मेरे लिए बहुत ही कुछ अच्छा रखा है इन फ्यूचर, तभी तो आज तक कुछ अजीब मतलब हर चीज मेरे अगेंस्ट में हुई। और एक्चुअली वो आपके अगेंस्ट में नहीं होती है, वो आपके फेवर में ही हो रही होती है। आप उन लोगों को उठा लो जिनका हमेशा PAST वगैरह अच्छा ही गया है, उन लोगों ने, उन लोगों की पर्सनालिटी में कोई चेंज नहीं आया होगा, उन्होंने अपने, अपने ऊपर बहुत नेक्स्ट लेवल वर्क नहीं कर पाए होंगे, लेकिन आपकी लाइफ में उल्टी पुल्टी चीजें हुई तभी ना आप लेसन्स लर्न कर सके और अपने ऊपर वर्क कर सके। तो ये कितनी अच्छी बात है कि आपकी पर्सनैलिटी को यहाँ से यहाँ उठाया है भगवान ने। स्मूथ होता है ना सब कुछ, तो आपको फिर क्यों फर्क पड़ता, फिर कुछ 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 आप अपने अंदर कुछ चेंज ही ना कर रहे होते। स्मूथ नहीं है तभी तो आपको फिर हुआ ना कि ये चेंज करना है वो चेंज करना है। दूसरी चीज मैं आपको बता देती हूँ, आपको तो ना ग्रेटफुल होना चाहिए कि चलो आप मतलब आपके लाइफ में जो इश्यूज है वो मेंटल इश्यूज ज्यादा है। लाइक आपकी लाइफ में कभी भी मेंटल क्लैरिटी नहीं रही है, आपका PAST अब कभी, कभी भी अच्छा नहीं रहा है। आप मतलब आपकी लाइफ में ऑल ओवर सारे की सारी चीजें मिला के यही प्रॉब्लम्स है। उसके साथ अच्छा रिलेशन नहीं रहा, ये वाली सिचुएशन अच्छी नहीं रही, वो नहीं रही। वरना आपको पता है लोगों की लाइफ में कैसी कैसी प्रॉब्लम्स होती हैं, पता है ना? लोग दिन पे दिन सड़क पे गरीब लोग पड़े रहते हैं, खाने को कुछ है होता नहीं है, रहने को घर नहीं होते हैं उन लोगों के पास, कितनी प्रॉब्लम्स हैं। उन प्रॉब्लम्स की तो शक्ल भी आप देखोगे तो आपको फिर गूज़बम्स आ जाएंगे, इनफैक्ट आ भी जाते होंगे। उसके बाद आप इस चीज का शुक्र मनाओ कि आपकी लाइफ में प्रॉब्लम के नाम पे ये सारी चीजें हैं, वो वाली नहीं है। वो वाली होती तो आप तो पता नहीं क्या कर देते। तो इट्स अ क्लियर मैसेज, सब अपनी लाइफ के अलग अलग फेज में जी रहे होते हैं। हमें क्या करना होता है एट द एंड, हमारा जो एक गोल होता है ना, वो होता है हमारी सोल ग्रोथ करना। और आपने अपने PAST लाइफ्स में वो वाले जो आपकी प्रॉब्लम्स थी, जो वो वाली जो सिचुएशन, जो फिजिकल सिचुएशन होती है, जो मतलब लाइक गरीबी और इन टाइम पे कुछ ना मिलना, खाना ना मिलना और, और भी ऐसी जितनी भी ये वाली प्रॉब्लम्स होती है ना लाइफ की, ये आपने टैकल कर चुके हो पहले। सो बी ग्रेटफुल कि आप इस लाइफ में सिर्फ और सिर्फ आपको जो टास्क दिया गया है वो इतना दिया गया है कि आपको सिर्फ अपने माइंड पे वर्क करना है और उसको ही सुधारना है और अपनी पर्सनैलिटी को सुधारना है। तो इसमें दुखी होने वाला जैसा कुछ नहीं है, इनफैक्ट ये तो बहुत अच्छी बात है। और हर इंसान का पर्पस सिर्फ उसका, मतलब हर इंसान को ना एट द एंड अपने सोल को इम्प्रूव करना होता है। तो आप, आपका जो मिशन है ना इस लाइफ का, वो यही है। भगवान ने आपको ये प्रॉब्लम इसीलिए दिखाई है ताकि आप अपने सोल को ग्रो करो। आप अगर अपने माइंड पे वर्क करोगे, अपने माइंड के मतलब अपने पर्सनालिटी ट्रेट सुधारोगे, अपने ऊपर वर्क करोगे, अपने इनर सेल्फ पे वर्क करोगे, तो आपकी सोल ग्रो होंगी। और एट द एंड मिशन तो वही है, सोल ग्रो कराना है भगवान को हमारा। तो वो अगर सिचुएशन PAST में नहीं आई होती तो अभी आप जो बने हुए हो ये ना बनते।
और अगर अभी भी वो सिचुए-, अगर और अभी भी फिलहाल भी कोई करंट ऐसी सिचुएशन चल रही होगी तो देख लेना, वो भी आपको बहुत एक अलग ही लेवल का चेंज ला देंगी आपके अंदर। कम से कम आपकी लाइफ में वो, वो वाली खतरनाक वाली प्रॉब्लम्स तो नहीं है ना, गरीबी एंड ऑल प्रॉब्लम्स के नाम पे आपके पास यही सारी चीजें हैं। तो खुशी खुशी ग्रेटफुल होके इन पे वर्क करो, अपने PAST से लेसन सीखो, उनको रिग्रेट मत करो। एट द एंड वो सारी सिचुएशन इसलिए लेके आए थे भगवान ताकि आप उनको लेसन के रूप में देखो और उनसे लेसन लर्न करो, है ना। मैं इतना भी एश्योर कर सकती हूँ आपको कि अभी आपको आइडिया भी नहीं है कि इन फ्यूचर आपके लिए कितना कुछ रखा हुआ है, कितना कुछ अच्छा रखा हुआ है। सच में I can assure you with that. लेकिन उसके लिए अपने आप को आपको उस हिसाब से रेडी करना पड़ेगा। हम कोई भी चीज तभी, हम नेक्स्ट क्लास में तभी अपग्रेड करते हैं जब हम उस, अ, आप उसकी जो पुरानी वाली क्लास है उसके जो लेसन्स है वो सीख लेते हैं, है ना। तो अगर आपके पास में वो सारी सिचुएशंस आई है तो उन, उनमें से लेसन्स निकाल के उनको लर्न करो, गिल्ट मत फील करो उनसे, क्योंकि गिल्ट फील करोगे तो अभी आप अपने PAST, प्रेजेंट में भी PAST को ही जी रहे होगे, फिर फ्यूचर का कुछ नहीं हो पाएगा। तो इतना माइंड में रखो, वो सारी चीजें मुझे दिखाई गई क्योंकि इन फ्यूचर मेरा बहुत ही अच्छा फ्यूचर होने वाला है। इन फ्यूचर मेरे लिए बहुत बड़ी-बड़ी चीजें रखी हुई है, उसके लिए मुझे अब तक लाइफ में बहुत कुछ लर्न करना था। तो PAST को याद करने से पहले, कभी PAST याद आए ना तो ये सारी चीजें दिमाग में जरूर रख लेना कि लेसन्स कहाँ पे हैं, उनसे लर्न क्या करना है, फ्यूचर बहुत अच्छा होने वाला है, इसलिए वो वाला PAST आया था। उनके अंदर घुस, PAST में घुसे रहोगे ना तो यार वहां तक पहुंच नहीं पाओगे। अगर उस गिल्ट वाली फीलिंग में से ये नहीं सीखोगे कि वो गिल्ट आया क्यों और उधर से सीखना क्या है, क्या सीखा कि अपने जो स्पेशल पर्सन्स होते हैं उनकी इंपॉर्टेंस को समझना है इन फ्यूचर। अगर उन वाली फीलिंग से आप लेसन्स लर्न नहीं करोगे और सिर्फ और सिर्फ उस गिल्ट में ही रहोगे, फॉर एग्जाम्पल गिल्ट है किसी को छोड़ने का मे बी, तो उस वाली फीलिंग में अगर गिल्ट वाली फीलिंग में ही रहोगे तो दुख होगा ना थोड़ा थोड़ा, मतलब थोड़ा क्या हमेशा इसी चीज, इसी चीज का दुख रहेगा फिर आपके दिमाग में कि मैंने यार गलत किया था, यार मैंने क्यों किया, यार मैंने क्यों किया, यार अब चेंज नहीं हो सकता। लेसन लर्न नहीं कर रहे हो आप। लेसन लर्न करो, अपने आप को अपग्रेड करो ताकि इन फ्यूचर जो चीजें आपके लिए रखी हुई है उनके आप लायक बन पाओ। एट द एंड भगवान ने आपको यही चीज दी है इस लाइफ टाइम में कि आपको आपकी सोल ग्रोथ करनी है। Soul growth is the only mission.
खुश हो जाओ और PAST को याद मत करो। अगर कुछ हो सकता तो मैं भी तुम्हारी हेल्प करती पक्का। तो चलो ठीक है, यही था मेरी आज की वीडियो में। और अगर आपको मेरी वीडियो से कुछ चीज़ें मतलब चीज़ें सीखने को मिल रही होंगी तो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और मेक श्योर कि आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, ताकि मैं और मोटिवेट हो सकूँ और आपके लिए ऐसी वीडियोस ला सकूँ। और बाकी I care for you a lot and I want you all to become your best best bestest version. Okay, तो बाय बाय, टेक केयर।